Welcome to the home classes. Students, electrostatics में आज तक हम लोगों ने Coulomb's law, superposition principle, electric field, ये बहुत सारे कंसेप्ट पढ़ के आए हैं हम लोग, क्लियर। और इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसको डिफरेंट केसेस में फाइंड भी किया, जिसमें हमने कूलम्ब्स लॉ या सुपरपोजिशन प्रिंसिपल जो है वो यूज किया। स्टूडेंट, एक बात थी, जब कभी भी हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे तो वहां वेक्टर्स हम की बात करते हैं, हम लोग वेक्टर्स की बात करते हैं हम लोग। जो अगर चार्जेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो कॉम्प्लिकेटेड केस हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। बहुत सारे चार्जेस हो गए तो उस केस में मुश्किल हो जाता है कि हम लोगों के लिए कि किसी पॉइंट पर क्या फाइंड करें, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करें। इस काम को आसान जो किया, इजी किया, and that credit goes to Carl Friedrich Gauss, clear, जिन्होंने क्या किया, एक लॉ दिया, that law is referred as Gauss's law. कौन सा लॉ? Gauss's law, जिसकी बात हम लोग आज इस वीडियो में कर रहे हैं कि what is Gauss's law, what are its applications etcetera, ये सारी बातें हम लोग करेंगे। बट स्टूडेंट्स, Gauss's Law तक पहुंचने के लिए उसको समझने से पहले दो टर्म्स हमारे पास आती हैं, उनको समझना है। दो टर्म्स मतलब कौन सा हो गया, Area vector, और दूसरी बात आएगी Electric Flux. Area vector और Electric Flux. पहले हम Area vector की बात करते हैं। जब मैं वर्ड यूज कर रहा हूं Area vector, तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज शायद हो रहे होंगे कि एरिया जो है वो तो स्केलर क्वांटिटी है, वो वेक्टर में कहां घुसे, घुस रही है। तो इसके लिए ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, नो डाउट एरिया जो है that is our scalar quantity, clear. But physics में बहुत सारे कंसेप्ट में एरिया को हम क्या मान के चलते, वेक्टर कंसिडर करते, सो that कि हमारा काम जो है वो इजी हो जाए। जब हम एरिया को वेक्टर नोटेशन में लिख के चलते हैं ना, तो बहुत जगह पे बहुत सारे कंसेप्ट हमारे लिए बेनिफिशियल हो जाते हैं, इजी रहता है हमारे लिए उनको अंडरस्टैंड करना, क्लियर। अब चूंकि अगर हम एरिया को वेक्टर मान रहे हैं तो उसके डायरेक्शन की बात करनी पड़ेगी। तो स्टूडेंट सिंपल सी बात याद रखेंगे, Area vector में उसका डायरेक्शन किस तरफ लेना है। तो पहली फिगर देख रहे हैं आप लोग, फर्स्ट फिगर में देखिए, यहां पे हम लोग जो भी सरफेस है, क्लियर, जो भी सरफेस है उसका अपना एरिया आप ले रहे होंगे, उसका जो वेक्टर का डायरेक्शन लोगे वो उस सरफेस के परपेंडिकुलर में लेंगे। जैसे आप फिगर में देख रहे हैं, फिगर में सरफेस के परपेंडिकुलर में हम लोगों ने क्या लिया है, वेक्टर का एरिया का डायरेक्शन लिया है। तो पहली बात क्लियर कि भाई जैसे दूसरी सरफेस, दूसरी फिगर देख लें आप लोग, क्लियर, कोई भी शेप की सरफेस हो, बट उस सरफेस की क्या परपेंडिकुलर में आप लोगे किसका डायरेक्शन, एरिया का डायरेक्शन लोगे, क्लियर। दूसरी बात स्टूडेंट्स आती है flux, that is electric flux, ठीक है। इसकी बात समझने के लिए लोग छोटी सी एक एनालॉजी यूज कर रहा हूं मैं थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने के लिए what is electric flux. तो उसमें देखिए हमारे पास दो नल हैं, टैप्स, ठीक है, दो नल हैं, दोनों से पानी आ रहा है, एक का डायमीटर कम है और दूसरे का डायमीटर ज्यादा है। क्लियर? ज्यादा पानी कहां से आएगा? नेचुरली बात है किसमें से? बड़े वाले में से। क्लियर? अब अगर हम जो बड़े वाले में से पानी आ रहा है तो अगर हम उस पानी को लाइंस में रिप्रेजेंट करें कि वो एक लाइंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, चाहे वो छोटे वाले से चाहे वो बड़े वाले से। क्लियर? हम कहते हैं कि बड़े वाले का क्या ज्यादा है, दूसरी लैंग्वेज में यूज करें तो हम कहेंगे वहां पे वाटर का फ्लक्स जो है वो ज्यादा है और छोटे वाले में वाटर का फ्लक्स कम है। क्योंकि फ्लक्स जब हम वर्ड यूज करते हैं तो हम लोग किसको काउंट करेंगे वहां पे? नंबर ऑफ लाइंस। देखिए आपने बड़े वाले टैप में से नंबर ऑफ लाइंस वाटर की ज्यादा आ रही है, छोटे वाले में से क्या आ रही है? कम आ रही है। तो बड़े वाले में हम कह सकते हैं वाटर फ्लक्स ज्यादा है और छोटे वाले में वाटर फ्लक्स क्या है? कम है। बट अभी हम बात करने जा रहे थे किसकी? Electric flux. किसकी बात करेंगे हम लोग? Electric flux. तो इलेक्ट्रिक की बात आएगी तो क्लियर सी बात होगी आपके पास कि किसका कंसेप्ट आ जाएगा, हमारे पास चार्जेस की बात आ जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की बात आ जाएगी। क्लियर? मीनिंग वही रहेगा जो हम लोग पानी वाले केस में डिस्कस करके आए हैं। क्लियर? इसको समझना Electric Flux मान लेते हैं कि हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है। क्लियर? एक पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो मूव कर रही है। क्लियर? देन बीच में कोई आपने क्या रखी? सरफेस रखी। क्लियर? बीच में सरफेस रखी, वो सरफेस वो कहां से किसके बीच में रखी आपने? Electric fields. इलेक्ट्रिक फील्ड भी बीच में एक सरफेस रख दी, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है आपने हाथ रख दिया। अब the total number of electric field lines passing through or crossing through the surface in the direction normal to the surface, that is termed as electric flux. The total number of electric field lines, field आ रही थी कहीं पे, आपने बीच में हाथ रखा, आपके हाथ से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्रॉस होके नॉर्मली आपके हाथ से परपेंडिकुलरली कितनी निकल के जा रही है, number of electric field line कितनी निकल के जा रही है, वो उस पर्टिकुलर एरिया से क्या निकला हुआ है उसको हम कहेंगे दैट इज द फ्लक्स। इसको समझने के लिए थोड़ा और ये एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग। ये फिगर देख रहे हैं आप लोग बोर्ड पे। क्लियर? इस फिगर में लेफ्ट नॉर्थ से सॉरी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ क्या जा रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। फर्स्ट फिगर देख रहे हैं, एक सरफेस हमने बीच में रखी है। सेकेंड फिगर देख रहे हैं आप लोग, बीच में सेकंड पॉइंट है, उसमें वही सेम फिगर है बट छोटे साइज का है। थर्ड वाले में है, बट थर्ड वाले में क्या हो रहा है कि वो चीज तो वही है, ठीक है, बट परपेंडिकुलर होने के बजाय वो क्या है, इस तरह से जीरो डिग्री पे चल रही है।
गो।
फोर्थ वाले पॉइंट में एक अलग सी शेप की बॉडी है। क्लियर?
अब देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पहले वाले केस में से बीच में देख रहे हैं आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल के बाहर आ रही हैं। क्लियर? तो जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल के आएंगी वो वहां का क्या होगा, Electric Flux होगा। साथ साथ में Area vector का डायरेक्शन भी शो किया है, याद रखना। और पहले वाले केस में Area vector और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के बीच में क्या है भाई, क्या है, सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं। क्लियर? और सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो इसका मतलब उन दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री का है, जीरो डिग्री का। दूसरे वाले केस में क्या है, दूसरा जो केस है उसमें जो सरफेस है वो छोटा है, तो नेचुरली बात है वहां से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस भी क्या होंगी, कम निकल के बाहर आएंगी। क्लियर? तो कम निकल के आएंगी it means वहां पे फ्लक्स थोड़ा क्या होगा, कम होगा। थर्ड वाले केस में बॉडी जो है वो बिल्कुल किस तरफ से है, बिल्कुल फ्लैट है। क्लियर? इलेक्ट्रिक फील्ड तो जा रही है नेगेटिव से पॉजिटिव, तो वहां पे Area vector की डायरेक्शन देखें जरा, Area vector की डायरेक्शन उस सरफेस के परपेंडिकुलर में है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि Area vector और इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में वहां पे जो एंगल बन रहा है बीच में वो कितना है, 90 डिग्री का है। तो उस केस में कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करके बाहर नहीं आ रही, तो वहां पे हम कहेंगे Electric Flux कितना है, जीरो है। तो फोर्थ वाले केस में भी देखेंगे आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जितनी निकल के आएंगे उस हिसाब से क्या होगा आपका, Electric Flux होगा। तो ये फोर फिगर्स में देखा, फर्स्ट फिगर में क्या है, फ्लक्स मैक्सिमम है, सेकंड में मिनिमम है, थर्ड वाले केस में जीरो है, फोर्थ वाले में चूंकि एंगल भी शो किया है तो एंगल पे डिपेंड करेगा सारा। क्लियर? तो इस केस में स्टूडेंट देखेंगे जो थर्ड केस हमने लिया था ना वो क्या था, पहले केस में इलेक्ट्रिक फील्ड थी तो इस तरह से बॉडी थी, ठीक है, यहां से लाइंस जो निकलेंगी जितनी वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन फ्लक्स कंसिडर होगा। लेकिन थर्ड वाला केस जो हम देख के आए थे फिगर में, वो इसका मतलब बॉडी इस तरह से है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आ रही है पीछे से, तो आपका जो सरफेस है वो इस तरह से है, बिल्कुल प्लेन। क्लियर? सो यहां से कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल यहां से बाहर निकलेंगी और यहां पे जो हमारा Area vector है वो क्या है, परपेंडिकुलर में है, क्लियर, अपवर्ड में है। क्लियर जी? सो मैथमेटिकली इसका मतलब थोड़ा थोड़ा आपको अंदाजा हो गया होगा कि हमारे पास Electric Flux दो चीजों पे डिपेंड कर रहा। क्लियर? एक तो डिपेंड कर रहा है वो सरफेस एरिया पर, जैसे फर्स्ट केस में देखा सरफेस एरिया ज्यादा था तो फ्लक्स ज्यादा आया, सेकंड केस में क्या हुआ, सरफेस एरिया कम था तो नेचुरली बात है वहां पे क्या हुआ, कम हुआ। और strength of the magnetic field, कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कितनी है वो भी स्टूडेंट्स मैटर करेगी। इसलिए मैथमेटिकली हम कहते हैं क्या चीज, flux d phi E, d phi E means small amount of the flux from the small area, किसी स्मॉल एरिया से जो स्मॉल Electric Flux निकल के आ रहा है उसके लिए लिख रहे हैं हम लोग क्या, d phi E is equal to क्या आ जा रहा है, the dot product of E and ds means vector.
कौन सा वेक्टर? आपका field vector, electric field vector और कौन सा Area vector, उन दोनों का क्या चीज? Dot product. So d phi E is equal to the dot product of electric field and the area vector. और अगर आप टोटल सरफेस की बात करें, टोटल फ्लक्स की बात करें, तो आप इंटीग्रेट करेंगे डी फाई की जगह क्या आ जाएगा आपके पास, phi E is equal to, उस टाइम क्या करना पड़ेगा आपको, इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी, integration of what, E dot ds over the close surface जो भी आपके पास है। Clear? So close integral of E dot ds जो है ये अपना किसको रिप्रेजेंट करता है, फ्लक्स को रिप्रेजेंट करता है। और Electric Flux का अगर यूनिट भी निकाल सकते हैं। क्लियर? यूनिट जो है देखिए आप लोग, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसका यूनिट कितना आता है आपके पास, न्यूटन पर मीटर कूलम, और एरिया का क्या आएगा, मीटर स्क्वायर। तो ये बन गया है, क्या बन गया आपके पास, newton metre square per coulomb. Clear? इसी में एक बात और याद रखेंगे, Electric Flux स्केलर क्वांटिटी है। क्लियर? दूसरी बात, फ्लक्स जो है Electric Flux पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, depending upon the situation. Clear? वैसे जनरली देखेंगे, कभी फिगर देख रहे हैं, अगर फ्लक्स आउटवर्ड में चल रहा है, क्लियर, तो मतलब किसी सरफेस से फ्लक्स इलेक्ट्रिक लाइंस आउटवर्ड में शो हो रही हैं तो वहां फ्लक्स पॉजिटिव है। किसी सरफेस में field, electric field lines inward आ रही हैं तो फ्लक्स कहां पे है, नेगेटिव है। क्लियर? तो अब हम बात करते हैं किसकी, Gauss's Law की। क्लियर? तो अब हम देखते हैं कि Gauss's Law क्या कहता है। हम लोग Gauss's Law की स्टेटमेंट जो है वो क्या कहते हैं, it state that the total electric flux, इस टोटल Electric Flux समझ लेना, the total number of electric field lines, ठीक है। So total electric flux through a close surface is equal to 1 upon epsilon naught times the total charge enclosed in the surface. Means close integral of E dot ds, close integral of E dot ds, close integral of E dot ds मतलब Electric Flux या total number of electric field lines is equal to Q upon epsilon naught, Q upon epsilon naught. Now इस चीज का अब हम क्या करते हैं, प्रूफ करते हैं। So students let's discuss the proof of the Gauss's law. Sir, Gauss's law अभी पढ़ के आए हम लोग, electric flux means close integral of E dot ds is equal to Q upon epsilon naught. Clear? ये हमारा था क्या चीज, Gauss's Law. अब हमने प्रूफ करना है कि लेफ्ट हैंड साइड और is equal to means flux is equal to Q by epsilon naught. इसके लिए हम लोग एक स्फीयर ले रहे हैं जिसके सेंटर में हमारा एक जो है आइसोलेटेड चार्ज जो है वो लिया हमने Q। रेडियस इस स्फीयर की ले रहे हैं हम लोग कितनी, R। अब एक बात ध्यान से समझ लेना, हम लोगों को क्या करना है, इसको प्रूफ करने के लिए हमको यहाँ पे E लेना पड़ेगा। पहले P पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है वो फाइंड करनी है, वो रिलेशन हमने ड्राइव किया हुआ है। सेकंड, हमने ये एरिया एलिमेंट जो है इस ये इसका डायरेक्शन ये किसके इक्वल है, ये लेना है। इन दोनों का क्या लेंगे हम लोग, डॉट प्रोडक्ट लेंगे हम लोग, क्लियर। और उसको फिर हम लोग क्या करेंगे, उसकी क्लोज इंटीग्रल करेंगे हम लोग, तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगी और उसी को सॉल्व करके हमारे पास क्या आएगी, राइट हैंड साइड आ जाएगी Q by epsilon naught, clear. तो पहले तो देखिए पी पॉइंट पर हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी आएगी due to this point charge Q, and that is given by E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into unit vector R, ठीक है। Electric field intensity at the point P due the point charge Q, ये हमने पहले पढ़ा है। दूसरी बात हमें करनी पड़ेगी किसकी, एरिया एलिमेंट वेक्टर की बात करनी पड़ेगी। इसके लिए मान लेते हैं एक स्मॉल एरिया यहां पे कंसिडर कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। कौन सा एरिया कंसिडर किया हमने, डीएस एरिया कंसिडर किया। और इस Area vector का एलिमेंट का वेक्टर का डायरेक्शन जो है इस सरफेस की क्या रहेगा, परपेंडिकुलर में रहेगा। तो ये मान लेते हैं इसका डायरेक्शन आ गया कितना, unit vector N. Unit vector N और ई जो है वो सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। नाउ हम बात करेंगे क्या, Area vector जो है that is equal to magnitude of the area into unit vector N आ जाएगा, क्लियर। तो जो दो इक्वेशंस हमारे पास आ गई, तो हम लोगों ने अब दोनों का क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट लेना है। नाउ अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन जो बने उन दोनों का क्या ले रहे हैं, डॉट प्रोडक्ट ले रहे हैं। तो ई क्या था, one upon four pi epsilon naught Q upon R square into unit vector R dot DS किसकी इक्वल था, magnitude of area into unit vector, clear. अब नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास one by four pi epsilon naught Q upon R square into DS अलग से ले रहे हैं और ये हमारा यूनिट वेक्टर आर और डॉट किसका ले रहे हैं हम, यूनिट वेक्टर एन। अब चूंकि यूनिट वेक्टर आर और यूनिट वेक्टर एन दोनों सेम डायरेक्शन में थे, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड और हमारा Area vector सेम डायरेक्शन में थे, तो डॉट प्रोडक्ट उनका जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा। जैसे हमने पढ़ा होगा I dot I is equal to कितना होता है, पता है ना आपको, वन के इक्वल। तो ये सारा वन के इक्वल हो गया, तो हमारे पास आ गया in E dot D S is equal to one upon four pi Q upon R square into कितना डी एस आ गया, clear. So left hand side मिल रही है हमें, लेफ्ट हैंड में ई डॉट डी एस मिल गया। अब हमारी किसकी कमी है, क्लोज इंटीग्रल की कमी है, तो taking close integral both side, clear. So close integral of E dot D S is equal to close integral of this whole. अब इस होल का क्लोज इंटीग्रल ले रहे हैं, बट, uh, इंटीग्रेशन किसकी आएगी, खाली ds की होगी, तो बाकी तो हमने आउट से ले लिया। तो किया क्या हमने, दोनों तरफ क्लोज इंटीग्रल लगा दिया। लेफ्ट साइड तो मिल गई जो हमें चाहिए थी। So close integral of E dot D S is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into D S, close integral of D S. D S की इंटीग्रेशन करेंगे तो कितनी आएगी, एस। और एस का मतलब क्या हुआ, एस का मतलब क्या हुआ, इस पूरे का सरफेस एरिया, और चूंकि स्फीयर थी तो इसका सरफेस एरिया कितना आ जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से ये फोर पाई, ये फोर पाई कट कर सकते हैं हम लोग, आर स्क्वायर और आर स्क्वायर कट कर दिए, तो क्या बच गया आपके पास, close integral of E dot phi, close integral of E dot D S is equal to ऊपर बच गया क्यू और नीचे बच गया कितना, एप्सिलॉन not बच गया। और इसका मीनिंग क्या हुआ, तो ये हमारा Gauss's Law जो है वो प्रूफ हुआ। तो ध्यान रखना ये जो ऊपर चार्ज लेते हैं हम लोग, ये टोटल चार्ज लेते हैं हम लोग, ठीक है। हमने वहां पे फिगर में चार्ज जो है वो लिया था कितना, क्यू लिया था, that's why यहाँ पे क्यू है। वहां पे जितना चार्ज है यहाँ पे चार्ज आएगा। और अगर चार्ज ये जीरो है, कोई स्फीयर आप ले रहे हैं उसके अंदर चार्ज जीरो है, तो याद रखना उसमें से कोई भी फ्लक्स बाहर नहीं आएगा, उसमें से कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर नहीं आएंगी। Okay,
Now let us discuss the applications of Gauss's law. And first we are going to discuss to derive the relation for electric field intensity due to an infinitely long straight uniformly charged wire or line. So let's start.
Students, तो फर्स्ट एप्लीकेशन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं electric field intensity due to an infinitely long straight uniformly charged wire or line. इसका मीनिंग ये है कि माई, सपोज करते हैं हम लोग, सपोज करते हैं हम लोग ये हमारे पास एक इन्फिनाइट स्ट्रेट जो है वो वायर है या लाइन है, इसके ऊपर यूनिफॉर्मली चार्जेस क्या हुए हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड है, लार्ज नंबर ऑफ चार्जेस के ऊपर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। सो, अब हम चाहते हैं कि इस पूरे होल जो वायर है इसके रिस्पेक्टिव यहां कोई पॉइंट पी है जो एक सर्टेन डिस्टेंस पर है, ठीक है, तो इस पी पॉइंट पर टोटल जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो कितनी होगी, क्लियर, उसको फाइंड करना है। तो इसके लिए चूंकि हम Gauss's Law अप्लाई करेंगे और उसको अप्लाई करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्लोज सरफेस लेनी पड़ेगी। तो स्टूडेंट याद रखना एक बात और, ठीक है, Gauss's Law हमें कहता है close integral of E dot D S, तो वो जो लाइन इंटीग्रल ऑपरेट करने के लिए हमें क्लोज सरफेस चाहिए होती है, that is called Gaussian surface. इसलिए Gauss's Law अप्लाई करना है तो एक गाशियन सरफेस मतलब क्लोज सरफेस हम लोगों को क्या करनी पड़ती है, कंसिडर करनी पड़ती है। वैसे तो कोई भी कर सकते हैं, बट रेगुलर होगी तो ठीक है, इरेगुलर लेंगे तो उसमें क्या रहता है, प्रॉब्लम होती है आगे कैलकुलेशन में। तो मान लेते हैं हमने एक सिस्टम लिया और ये एक Gaussian surface, cylindrical Gaussian surface, close surface हमने इसके अराउंड में सपोज कर दी, क्लियर, जिसकी लेंथ हम ले रहे हैं कितनी, एल ले रहे हैं। तो ये पॉइंट पी था जहां पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी नेट जो है वो क्या करनी है, फाइंड करनी है, क्लियर। तो पहले हम लोग इसको थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं, जैसे ये एक सरफेस है इसकी, ये ब्रेक कर रहे हैं हम लोग इसको, ठीक है। ये एक सरफेस आपके पास जो सर्कुलर रिंग है ये मानते हैं एस वन सरफेस है, ठीक है। ये जो कर्व सरफेस एरिया इस सिलेंडर का जो सेंटर की बॉडी है वो मान लेते हैं हमारा सेकंड सरफेस है, और ये जो रिंग तीसरी बन रही है एंड पे वो हमारा कितना है, एस थ्री, एस वन और एस थ्री सेम होंगे। सिलेंडर जिसकी रेडियस कितनी ली हमने, आर ली। तो एक दो चीजें हम पहले देख लेते हैं, फिर आगे की तरफ चलते हैं हम लोग। अब पी पॉइंट पर हम लोग पहले देखते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किस तरफ है। तो पॉजिटिव है, पॉजिटिव से इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किस तरफ होगा, आउटवर्ड होगा, क्लियर। और इसी में पी पॉइंट पर ही हमारा जो एरिया एलिमेंट है उसका डायरेक्शन क्या होगा, इस सरफेस के परपेंडिकुलर, तो एरिया एलिमेंट का जो डायरेक्शन है वो भी क्या है, सेम है। इस सरफेस एस वन पर, एस वन सरफेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किस तरफ रहेगा, वो तो रहेगा अपवर्ड,
ऊपर की तरफ पॉजिटिव से आउटवर्ड। इस पॉइंट पर Area vector जो है उसका डायरेक्शन क्या रहेगा, इस सरफेस के एस वन सरफेस के परपेंडिकुलर। तो ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड थी और ये हमारा क्या आएगा, Area vector आएगा, यूनिट वेक्टर एन ले सकते हैं हम लोग। इस एस थ्री सरफेस पर याद रखना स्टूडेंट्स, फिगर ही मेन है, ठीक है, आगे तो कैलकुलेशन है, फिगर को समझे ध्यान से। तो इस एस थ्री सरफेस फेस पर फील्ड का डायरेक्शन क्या रहेगा, ये तो आउटवर्ड रहेगा, ई इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ से रहेगी, और यहाँ पे एरिया एलिमेंट क्या रहेगा, इसके परपेंडिकुलर, ये डीएस वेक्टर आ गया आपके पास, ठीक है। तो सेंटर जो एस टू सरफेस ली है, याद रखना वहां पे ई और जो Area vector है वो सेम डायरेक्शन में है, तो वहां उन दोनों के बीच जो एंगल जीरो डिग्री का है। तो स्टार्टिंग में एस वन फेस सरफेस और एस थ्री सरफेस, इनमें जो आपके पास कितने कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, नाइंटी डिग्री का एंगल बन रहा है। Clear? Okay students, so now let's start, आगे की बात करते हैं। देखिए पहली बात जो करते हैं that is lambda, कि जो सरफेस अपने डिस्ट्रीब्यूशन की थी linear charge density, linear charge density किस, किस, किसके इक्वल थी, चार्जेस पर यूनिट लेंथ। तो यहां से क्यू किसके इक्वल हो गया, lambda into L. It means इस सिलेंड्रिकल पार्ट के अंदर जो इमेजिनरी सिलेंडर हमने सपोज किया यहां पर, इसकी लेंथ कितनी है एल, इसमें कितना चार्ज होगा टोटल, इसमें चार्ज होगा that is equal to surface charge density into length के इक्वल होगा। Now from Gauss's law we have closed integral of E dot ds is equal to Q by epsilon naught. Clear? तो that is equal to, देखिए जब आप बात कर रहे थे क्लोज इंटीग्रल है यहां पर, ठीक है, तो ऊपर इसलिए हमने क्या किया S one S two S three faces surfaces अलग की थी, तो उसको क्लोज इंटीग्रल पार्ट को क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं। अंदर तो वही आएगा E dot D S, E dot D S, E dot D S, तो क्लोज इंटीग्रल को मूव करके हमने सरफेसेस अलग कर दिए, S one over S two over S three equal to कितना हुआ, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। अब याद रखना ये डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट को रिमूव करोगे तो क्या आता है, cos theta, cos theta E D S cos theta आएगा। पहले वाले केस में स्टूडेंट्स कितना था थीटा, इस वाले केस में थीटा था नाइंटी, सेकंड केस में थीटा था हमारा जीरो डिग्री और थर्ड केस में कितना था नाइंटी था। इस बात को ध्यान रखेंगे। सो, पहले केस में हमारे पास कितना आ गया, A dot D S cos ninety over S one, A dot E D S cos zero S two और E D S cos ninety S कितना हो गया three is equal to Q by कितना हुआ एप्सिलॉन नॉट हो गया। क्लियर स्टूडेंट्स? अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जो है यहाँ कॉस नाइंटी कितना होगा जीरो, तो ये जीरो रह गया, यहाँ कॉस नाइंटी जीरो रह गया, बीच में आपके पास आ गया E D S, because cos ninety zero degree जो है वो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है over S two. Clear? And that is equal to E हमने आउट से ले लिया, अंदर आ गया आपके पास over D S is equal to Q by कितना एप्सिलॉन। डी एस की इंटीग्रेशन कितनी हो जाएगी एस, एस मतलब कितना हो गया सरफेस एरिया जो है किसका, सिलेंडर का। क्लियर? और सरफेस का सिलेंडर एरिया जो होता है वो किसकी इक्वल होता है, two pi R H, but length हमने यहाँ एल ली है तो E two pi R L Q by epsilon naught. हमें यहां से याद रखना ई फाइंड करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो ई इज इक्वल कितना हो जाएगा आपके पास Q upon two pi R L
epsilon naught. Clear? और एक बात और थी, अब यहाँ पे क्यू किसके इक्वल लिया था आपने ऊपर, क्यू किसके इक्वल लिया हुआ है हमने, क्यू लिया हमने लैम्डा एल के इक्वल, तो E is equal to lambda L upon two pi R L N. ये एल और ये एल कट कर दोगे तो हमारे पास फाइनल रिलेशन बनता है क्या, E is equal to lambda upon two pi R epsilon naught. तो यहाँ ध्यान रखेंगे electric field intensity is inversely proportional to क्या है, आर है। क्लियर? इट मीन्स उस लाइन से जितना हम दूर चलते रहेंगे, इस लाइन से जितना हम ऊपर दूर चलते रहेंगे उतनी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती रहेगी, कम होती रहेगी।
तो सेकेंड एप्लीकेशन जो ले रहे हैं हम लोग, इसमें सेम हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ही फाइंड करेंगे due to a thin infinite sheet of charges.
Second application electric field intensity due to the thin sheet of charges. तो स्टूडेंट्स इसमें क्या है, जैसे ये शीट है चार्जेस का, थिन शीट ऑफ चार्ज, यहाँ चार्जेस की क्या हुई है, डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है। तो यहाँ कोई पॉइंट है मान लेते हैं, ठीक है, इस शीट से इतना दूर कोई पॉइंट है, वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आपको क्या करनी है, फाइंड करनी है। तो जब हम गाशियन सरफेस लेंगे, क्लियर, तो इस तरह की सिलेंड्रिकल गाशियन सरफेस इसके बीच में पॉइंट मान लेते हैं, ये व्हाइट वाला दिख रहा है आपको, इस पॉइंट पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है, ठीक है। तो एक बीच में सिलेंड्रिकल गाशियन सरफेस जो है वो कंसिडर हम लोग कर लेंगे, जैसे आप फिगर में देख रहे हैं। क्लियर, ये देखें एक, अ, थिन शीट ऑफ चार्जेस था हमारे पास, क्लियर, तो ये बीच में एक गॉसियन सरफेस जो है वो कंसिडर की है सिलेंड्रिकल फॉर्म में। क्लियर, इसको भी सेम हमने ये वाला रिंग जो है एस वन माना है, ये वाला सरफेस जो है सिलेंड्रिकल गाशियन सरफेस का एस टू है, और ये जो तीसरा रिंग है बस सर्कुलर है वो, तो वो है कितना, एस थ्री। अब इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहे हैं, इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव है तो ये आउटवर्ड रहेगा, इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, और इस एस थ्री फेस पर जो है फील्ड, Area vector का डायरेक्शन भी क्या है, उसके परपेंडिकुलर, दोनों सेम डायरेक्शन में रहेंगे। ये जो पॉइंट था जिस पॉइंट पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है, जो पॉइंट पी है जिस पे हमने क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो यहाँ पे फील्ड का डायरेक्शन ये तो पॉजिटिव है तो ये आउटवर्ड रहेगा वैसा ही, और Area vector जो है वो इस सरफेस की क्या रहेगा, परपेंडिकुलर। इधर देखिए शीट के दोनों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ठीक है, तो इस तरफ पॉजिटिव था शीट तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इस तरफ आ जाएगी, और यहाँ पे एरिया एलिमेंट जो है वो भी लेफ्ट साइड में चलेगा, इसके क्या परपेंडिकुलर। क्लियर, आगे तो सेम जैसे हमने टेक्निक यूज करके आए हैं वैसे ही होगी। तो gauss's law के हिसाब से close integral of E dot D S is equal to Q by epsilon naught. जैसे अभी आपने क्लोज इंटीग्रल को रिमूव करके ब्रेक किया था, डिवाइड किया था, वैसे ही डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, E dot D S, E dot D S, E dot D S, integration over S one over S two over S three is equal to Q by epsilon naught. तो याद रखना ई डॉट डी एस, तो पहले वाले केस में हमारे पास यहाँ कितनी डिग्री का एंगल है ई और डी एस के बीच में, जीरो डिग्री का। सेकंड वाले केस में कितना है, नाइंटी डिग्री का एंगल है हमारे पास। थर्ड वाले केस में कितना है, जीरो डिग्री का एंगल। तो यहाँ पे अगर हम इसको रिमूव करेंगे तो कितना आ जाएगा, E D S cos zero degree, कितना आ जाएगा, जीरो डिग्री, यहाँ पे नाइंटी डिग्री और यहाँ पे जीरो डिग्री। तो नाइंटी डिग्री कॉस नाइंटी डिग्री वाला पार्ट तो जीरो हो जाएगा बिकॉज कॉस नाइंटी जीरो होता है। तो तब हमारे पास zero degree, ninety degree, ninety degree ले लिया over S one S two, over S one S two और S three, and that is equal to Q by epsilon naught. So हमारा फर्स्ट और, uh, थर्ड पार्ट जो है वो बच रहा है। सेकंड पार्ट तो कॉस 90 था वो जीरो हो गया। क्लियर? तो फर्स्ट पार्ट में ई लिया, ds की इंटीग्रेशन कितनी हुई एस, थर्ड पार्ट में थर्ड टर्म में जो है, ठीक है, ई लिया आपने और ds की इंटीग्रेशन कितनी हो गई एस, क्यू अपॉन कितना हुआ epsilon naught. So E S plus E S कितना हो गया, twice of E S is equal to Q by कितना हुआ एप्सिलॉन नॉट। हमें ई फाइंड करना है, ई इज इक्वल टू कितना हो गया क्यू अपॉन, यहां से टू एस डिनोमिनेटर में आ गया टू एस एप्सिलॉन नॉट। तो E is equal to Q, clear कि भाई जो हमने एलिमेंट लिया है उसमें टोटल चार्ज कितना है, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा surface charge density into area, because हमारे पास सिग्मा जो होता है सरफेस चार्ज डेंसिटी वो किसके इक्वल होता है charge per unit area. So Q किसके इक्वल हो जाएगा आपके पास sigma into S, sigma into S upon two S epsilon naught. Clear? यहां से एस एस कट जाएगा, sigma upon twice of epsilon naught. So electric field intensity due to thin, uh, thin sheet of charges, that is equal to sigma means, uh, surface charge density divided by twice of epsilon naught. Third application जो हम लोग Gauss's law की ले रहे हैं इसमें सेम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ही फाइंड करनी है due to a uniformly charged spherical shell. तो let's start. Application electric field intensity due to a uniformly charged spherical shell. Clear students? इसका मीनिंग क्या है कि ये एक स्फेरिकल शेल है, यूनिफॉर्मली चार्ज इसकी सरफेस पे हमने लिया है। क्लियर? तो इस केस में हम लोग इसका सेंटर ओ है, रेडियस इसकी आर है, तो इन इस केस में हमने क्या फाइंड करनी है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है एट डिफरेंट पॉइंट्स। तो स्टूडेंट्स याद रखना यहाँ पे तीन हमारे अलग-अलग केसेस बनेंगे। एक केस बन सकता है कि electric field intensity at the point P, at the point P मतलब आउटसाइड द शेल। दूसरा आ सकता है यहां पे ले सकते हैं हम लोग on the surface of the shell electric field intensity कितनी आएगी। तीसरा हम ले सकते हैं यहां पे इनसाइड कि electric field intensity inside the shell कितनी हो सकती है। ठीक है, तो पहला केस हम ले रहे हैं कि electric field intensity at the point P means outside the shell जो है वो कितना। तो आउटसाइड द शेल लेने के लिए आपको एक गाशियन सरफेस क्लोज बनानी पड़ेगी ऊपर। क्लियर? तो वो आ जाएगा आपके पास इस तरह से सिचुएशन जो है वो बनेगी। तो ये हमारा स्फेरिकल शेल थी, ये पी पॉइंट है आउटसाइड द शेल, इस पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है। ये हमने एक गाशियन सरफेस जो है वो कंसिडर की है। ओ से पी का डिस्टेंस मान लेते हैं स्मॉल आर है। क्लियर? पी पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का डायरेक्शन है वो आउटवर्ड है। पी पॉइंट पर ही जो एरिया एलिमेंट है उसका डायरेक्शन परपेंडिकुलर है, वो भी सेम डायरेक्शन है, आउटवर्ड है। क्लियर? यूनिट वेक्टर एन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये हम स्मॉल एरिया एलिमेंट जो है पहले वो ले रहे हैं, पहले स्मॉल के लिए निकालेंगे फिर टोटल के लिए बात करेंगे। अब इस सरफेस पे जो हमारी सरफेस चार्ज डेंसिटी है that is charge divide by area, and यहां से टोटल चार्ज जो आएगा Q is equal to कितना हो जाएगा सिग्मा इंटू ए। ये ध्यान में रखना, आगे हम लोग यूज करेंगे। Now from Gauss's law we have Close integral of E dot ds is equal to Q by epsilon naught. Clear? So dot product को रिमूव करोगे तो कॉस थीटा आएगा। कॉस थीटा मतलब किस किस में, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया एलिमेंट के बीच में डायरेक्शन। वो कितनी डिग्री का एंगल आया था अभी, जीरो डिग्री का एंगल आया, तो कॉस जीरो कितना हुआ, वन। तो close integral of E dot E D S Q by epsilon naught आ जाएगा आपके पास। क्लियर? सो ये नेक्स्ट स्टेप हमारे पास इसका बन रहा है, दैट इज ई आउट से ले लिया, अंदर क्या आ गया आपके पास, close integral of D S Q by epsilon naught E close integral of D S. तो डी एस की इंटीग्रेशन करेंगे तो कितनी आ जाएगी, एस। एस का मतलब सरफेस एरिया। किसका सरफेस एरिया, वो जो आपने कार्टेशियन सरफेस पूरी ली थी जिसका रेडियस स्मॉल आर लिया था, तो कितना एरिया आएगा आपके पास, four pi R square into Q by कितना हुआ, एप्सिलॉन नॉट। तो यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी थी, तो ये हम लोग डिनोमिनेटर में ले आएंगे, तो हमारे पास बन जाएगा कितना, E is equal to Q upon four pi epsilon naught R square. Okay, तो नेक्स्ट जो है क्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे, वैसे तो क्यू निकाल के भी आए हैं हम लोग आगे पहले। Sigma is equal to Q by A, surface charge density, Q is equal to sigma A, clear? तो sigma surface charge density, A क्या है, एरिया, किस चीज का एरिया, एरिया ऑफ शेल, जिस शेल का एरिया आपने कैपिटल आर लिया है। तो यार हमें स्मॉल आर कहां पे लेना है और कैपिटल आर क्या लेना है, सिग्मा फोर पाई आर स्क्वायर। तो ऊपर की इक्वेशन में पुट कर लेते हैं हम लोग, तो क्या बन जाएगा स्टूडेंट्स हमारे पास, ये E is equal to sigma four pi R square, ये क्यू की जगह लिखा, upon four pi epsilon naught R square. तो क्या कट रहा है यहां से, फोर पाई और फोर पाई क्या हो रहा है, कट रहा है। ये दोनों कटेंगे तो क्या बन रहा है हमारे पास, final relation E is equal to sigma capital R square upon epsilon naught small R square. ठीक है, तो ये याद रखना कि हमारे पास कौन सा रिलेशन है, electric field intensity outside the shell पे है। क्लियर? इसी में स्टूडेंट्स हमारे अलग केसेस आते हैं। केस सेकंड है इसका, when P lies on the surface, mean surface of the spherical shell, उस केस में स्मॉल आर और कैपिटल आर आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल। ये स्मॉल, अ, कैपिटल आर और स्मॉल आर इक्वल हो जाएंगे, ये दोनों इक्वल होंगे तो ये कट सकते हैं, ये कटेंगे तो ई किसके इक्वल आ जाएगा, सिंपली सिग्मा बाई कितना, एप्सिलॉन नॉट। ये याद रखना on the surface of the spherical shell पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है वो इसकी इक्वल है। तीसरा केस आता है, third case, when the P lies inside, inside case में होगा तो कैपिटल आर जो होगा वो लेस हो जाएगा और स्मॉल आर बड़ा हो जाएगा। शेल के कहां हो गया, ये अंदर चला गया पॉइंट। ठीक है, अब सरफेस के शेल के अंदर चार्ज कितना है, जीरो। क्लियर? तो Gauss's Law अप्लाई करेंगे, close integral of E dot D S is equal to Q by कितना हुआ, एप्सिलॉन नॉट। तो शेल के अंदर क्यू कितना है, जीरो। तो नेचुरली बात है उस टाइम इलेक्ट्रिक फील्ड भी कितनी आएगी उस केस में, जीरो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। क्लियर? Thank you students.